ऐसे स्केल से रियाज करना जिससे कि कम से कम डेढ़ से दो सप्तक आपका कवर हो जाए तो बेहतर रहता है। तो आप आ, की गायकी जो है इतनी तो होनी चाहिए, कम से कम डेढ़ से दो सप्तक की तो मिनिमम गायकी होनी चाहिए। अब वो डेढ़ दो सप्तक कैसे पूरा होता है? सा से सा तक एक सप्तक, सा से ऊपर पंचम तक आधा और सा से नीचे पंचम तक आधा, ये दो सप्तक तो एटलीस्ट होने चाहिए। उसके अलावा इसे एनहेंस करना वो ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें पावर बढ़ाना, तो वो जहाँ से आप कर पाएँ वहाँ से आपको रियाज करना चाहिए।
घर बैठे निशुल्क संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
रियाज ऐप एक बेहतरीन मोबाइल एप्लीकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी, कर्नाटक और बॉलीवुड संगीत सीख सकते हैं। तो कूपन कोड और लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जिससे कि आपको बेनिफिट ये होगा कि SPW के कूपन कोड से 10% आपको डिस्काउंट मिलता है। तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा। तो डाउनलोड कीजिए ये एप्लीकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज ऐप से।
ध प रे ग रे नि ध नि रे ग म ध नि सा ए रि आ।
नमस्कार, मैं हूं Master Nishad और आप सभी देख रहे हैं Sangeet Pravah World का यूट्यूब चैनल। आज बड़ा ही आसान सा सवाल है, डायरेक्ट सवाल है जो कि स्टूडेंट्स हमेशा कर करा करते हैं और सभी के मन में ये सवाल रहता है। वो ये है कि रियाज जो है हम कौन से स्केल से करें। ये सिंगर्स का सवाल है, जाहिर बात है। हारमोनियम वाले या तबले वाले और सितार, वायलिन, फ्लूट, ये सब तो अपने अपने अंदाज से चीज़ें बजाते ही हैं, प्रैक्टिस करते ही हैं। बट ये जो सवाल है ये पर्टिकुलर हमारे सिंगर्स ने पूछा है कि कौन से स्केल से रियाज करना चाहिए। बच्चे हैं कौन से स्केल से करें, महिलाएं हैं कौन से स्केल से करें, और बड़े मर्द हैं वो कौन से स्केल से करें। तो हम यहाँ सबसे पहले डायरेक्ट बात पर आते हैं और समझते हैं कि दो टाइप की वॉइसेस होती हैं, एक मेल एक फीमेल। मेल वॉइसेस में आ, मर्द तो आते ही हैं और साथ में ये समझ लीजिए वो लड़के जो अभी अठारह के ऊपर हो गए हैं या अठारह से थोड़े नीचे ही हैं, लेकिन एज उनकी ऐसी हो रही है जिसकी वजह से बॉडी में फिजिकल चेंजेस की वजह से उनकी वॉइस जो है वो चेंज हो रही है, वो भी उसी कैटेगरी में आते हैं। अडल्ट्स भी और वो आ, क्या बोलते हैं अडोलेसेंट एज भी। फीमेल वॉइसेस में छोटे बच्चे, महिलाएं और बड़ी महिलाएं सब आ जाती हैं।
तो जब आप रियाज करते हैं, अब रियाज में क्या क्या करना होता है और क्या क्या नहीं करना होता है वो सारी चीज़ें तो आप जानते ही हैं पहले ही, आ, फिर भी मैं बता देता हूँ। ओमकार का रियाज आप करते हैं, सा का रियाज आप करते हैं, आप अलंकारों का रियाज करते हैं, थाटों का रियाज करते हैं, अलग अलग रागों के ख्यालों का रियाज करते हैं। ये सारी चीज़ें तय तो है ही हैं जिनमें हमें रियाज करना होता है। अब स्केल क्या हम चुनें वो उस पर हम बात करते हैं। देखिए, ऐसे स्केल से रियाज करना जिससे कि कम से कम डेढ़ से दो सप्तक आपका कवर हो जाए तो बेहतर रहता है। तो आप आ, की गायकी जो है इतनी तो होनी चाहिए, कम से कम डेढ़ से दो सप्तक की तो मिनिमम गायकी होनी चाहिए। अब वो डेढ़ दो सप्तक कैसे पूरा होता है? सा से सा तक एक सप्तक, सा से ऊपर पंचम तक आधा और सा से नीचे पंचम तक आधा, ये दो सप्तक तो एटलीस्ट होने चाहिए। उसके अलावा इसे एनहेंस करना वो ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें पावर बढ़ाना, तो वो जहाँ से आप कर पाएँ वहाँ से आपको रियाज करना चाहिए। अब जैसे कि मेल हैं वो हमारी पहली काली से रियाज करते हैं, पहली से और पहली सफ़ेद से कुछ करते हैं। अब पहली से गाने में क्या होता है कि आपका जो सप्तक है वो थोड़ा कभी कभार ऊंचा लगने लगता है, हमें लगता है यार पहली से थोड़ा जोर पड़ रहा है, तो हम पहली सफ़ेद से कर सकते हैं, पहली से पहली सफ़ेद से, यहाँ से आपको आ, करना चाहिए। और जो छोटे बच्चे और जो फीमेल्स हैं, महिलाएँ हैं या लड़कियाँ हैं, उन्हें चौथी पांचवी से करना चाहिए। चौथी से भी नीचे अगर पंचम जा रहा है तो और ऊपर पंचम जा रहा है तो ये उनका दो सप्तक हो रहा है। फिर उसको और एनहेंस करेंगे, पंचम से भी नीचे जाने की कोशिश करेंगे और ऊपर वाले पंचम से भी ऊपर जाने की कोशिश करेंगे रियाज से। वरना पांचवी से कीजिए, पांचवी से पंचम लगाइए, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लो स्केल से रियाज करना पड़ेगा तभी जाके बेस आएगा गले में, ऐसा कुछ नहीं। जो रियाज है स्वर विस्तार का, लंबे लंबे स्वरों का रियाज, एक एक स्वर को खरज में भी, मध्य में भी, तार में भी जब लंबे लंबे स्वर आप लगाते हैं तो अपने आप वो मजबूती आ जाती है गले में और रेंज बढ़ जाती है। तो उसके लिए स्केल बदलने की ज़रूरत नहीं है कि आपको बेस लाना है तो स्केल बदल दे, ऐसा नहीं है, है ना। स्केल आपका एक ही रखिए, वहीं से रियाज कीजिए, वहीं से सारे स्वरों को लगाइए लंबा लंबा। ओमकार का रियाज आप ब्रह्म मुहूर्त में करें तो ज़्यादा बेहतर है। ये जो रियाज का है, सवेरे का रियाज हो तो सबसे बेहतर रहता है। चार से पाँच के बीच में, पाँच से छः के बीच में, छः से सात के बीच में, सूर्योदय से पहले कभी भी, है ना। एक डेढ़ घंटा आप अगर शुरू शुरुआत कर रहे हैं तो उतना तो कम से कम करें, है ना। पंद्रह बीस मिनट सा लगाएं, फिर थोड़ा बहुत ओम का कर लें, अ उ ओ ओम जो संधि विच्छेद है इसका, उसका रियाज करें। फिर आप अलंकारों को गाएं जिस समय गा रहे हैं उस समय के थाट में, क्योंकि भैरव का समय है सवेरे का, तो भैरव में गाएं, है ना। फिर आप अलंकार करें, स्वर विस्तार करें, लंबे लंबे स्वर लगाएं, खरज में भी एक एक करके, एक खरज में बढ़ाए, एक मध्य में बढ़ाए, फिर एक खरज में बढ़ाए, फिर एक मध्य में बढ़ाए, फिर एक खरज में मध्य में, ऐसे खरज में बढ़ता जाएगा, ऊपर मध्य से तार आता जाएगा और ये आपका पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। तो स्केल मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे, बड़ा ही आसान सा जवाब था इसका तो, कि पहली काली और पहली सफ़ेद जो है वो बड़े लड़कों के लिए और मर्दों के लिए है, बड़े अडल्ट मेल्स के लिए, और महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए और बच्चों के लिए वो है चौथी पांचवी, है ना। वहीं से आप प्रयास करें और अपना सप्तक का ख्याल रखें। अगर दो सप्तक पूरे हो रहे हैं तो वो स्केल आपके लिए ठीक है। तीसरी चौथी ऊपर का या दूसरी या डेढ़ से रियाज करना वो बेहतर नहीं है, उसमें सप्तक पूरा आप कर नहीं पाएंगे और जोर पड़ेगा गले पे। कंफर्टेबली सप्तक दो तो एटलीस्ट होने चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। तो ऐसे ही देखते रहें Sangeet Pravah World की वीडियोस को, है ना, और ऐसे ही आपके सवालों के जवाब आप तक मिलते रहेंगे, पहुंचते रहेंगे। रियाज करें, रियाज से पीछे ना हटें, ठीक है। धन्यवाद।